लखी सराय जिला से सुजीत कुमार संग रुपेश कुमार की रिपोर्ट कोविड उन्नीज के तहट बढ़ते लॉक डाउन में कौन सी दुकाने खुलेगी और कौन बंद लगातार बढ़ते कुरोना बरीज के प्रकोप को लेकर सरकार में गाइड लाइन जारी की थी जिसके तहट शुरुआती दौर में अलग-अलग दिनों में अलग-अलग दुकाने खुलनी थी इसके उपरान बढ़ते गति विधी को लेकर लॉक डाउन टुमें आतियावशक को छोड़ कर सारी दुकानों को सुबहाट से लेकर 12 बजे तक खुलना था वही तीसरी लोक डाउन में सरकार ने फिर नय नियमो को लागू किया इस संदर्ब में लखी सराय असीले की चानन प्रखंट की अंचला अधिकारी में बताया की नय नियमो के अनुसार का पड़ा की दुकान मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को खुलेगी की सोना, चादी, बरतन, जूता, चपल, खेलकुद आधि की दुकाने भी इसी दिन खुलेगी इसकी अपेक्षा सुमवार, बुदवार, शुक्रवार को इलेक्ट्रोनिक की सारी दुकाने खुलेगी इन्हें दो श्रिणी में बांटा गया है कि राना, अंडा, मांस, मचली, सबजी, खेती से संबंधित सामगरी की दुकाने प्रती दिन खुलेगी ये दुकाने सुबह 6 बजे से लेकर 2 बच तक ही खुलेगी सरकार द्वारा कोरोना के इफेक्ट को देखते हुए, यद्धिकी कोरोना के स्थेती थोड़ी घटी ही है फिर भी सरकार द्वारा इसको एक्स्टेंसल लॉकडाउन के पिरिएड को विस्तारित कर दिया गया है जिसमें एक तारीक के बाद से दो तारीक से लेके आठ तारीक तक इसको विस्तारित किया गया है इस विस्तारन के अभधी में जो कुछ परिवर्तन किया गया है जिसमें दुकान जितनी भी दुकाने हैं वो युबे 6 वजय से लेकर दो बजय तक खुले उसमें भी तीन सरेणी में जिस्छा धीकारी द्वारा हमारे इसको तीन स्रेणी में बाठ दिया गया है उसमें प्रथम सरेणी में हुए कि जो अत्यावश्यक दुकाने हैं हलकी दुकान है और जो निर्मान से समंदित दुकान है वो उसको एक स्रेणी में रखा गया है जो प्रतिय की दुकाने हैं वह विविन्य तरीके की जो अलग अलग कि सब्सक्राइब को छोड़के सभी दुकाने बिलकुल बंद रहे हैं यही निर्देश है इसके अलाबा कुछ और भी डील दिया गया है किन्तु कुछ अब सिख सेवा के अलाबा भी यह जो जितने सरकारी कारियाले हैं वह भी 25 परतीशत कर्मी के साथ खुले रहेंगे सेश जो कारियाले है प्राइवेट वाली कारियाले हों वह सब बिलकुल बंद रहे हैं शदानंद बर्णवाल अंचल लदीकर कि अर्चारी कार्णा में बंद रहे हैं